नमस्कार दोस्तों कैसे हैं मैं आपका अपना श्रावन से आप दोस्तों इस समय जिलास्तरिये प्रतिभाग होज प्रतिवगिता एक्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12-2 के बीच राजस्तान के 270 270 प्रिक्षा केंद रुपी दी है पांचमी चटी साथमी आठमी नवी दसमी ग्यार में बारवी और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो सॉलिशन सील सी सीकर के यूटूब चल प्लेटफॉम पर क्यों सही कह रहा हूं बोलो पेपर कैसा रहा बजा आया देखो ओमार सीट मिली हाना एक इतना सुन्दर सा पेपर आपके पास आया अबजेक् का मकसद और उस्कुदरशिक नहीं के ओर एड्मेशन नहीं है इस एक्जाम का मकसद है की पांच मी, छटी में, छटी साब्ती में मिए ही बच्चे को बता दिया जाए कि ओमार सीट क्या होती यह गीमार के होती है पक्स आवकिफर करी जचर कुड़ करीब करीब ये वीडियो सोलेशना देख रहे हैं हर क्लास का अलगन साय कि पूरा वीडियो है आपको किसी भी प्रश्चन में लगता है कि हम ने सॉलेशन ग्लत दे दिया लेकि गलत है तो प्लीज आप अपना नाम अपनी क्लास अपना रोल नंबर प्रोक्षिशन नमबर लिखे मेरे इस नमबर पे डबल नाइन तू एट सेवन थ्री डवलेट डवलेट एडवार्स लिए आप लोग बोलो हाया ना और 27 तारीकी ही रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी आपके पास आजाएगी इस पेपर की आंसर शीट भी आज 27 फरवरी को ही रात क तो 9 बजे हमारी साइट कोन सी? DNAC.CLC.int या इस एकजाम की जो भी स्ट्री है वो सरी नहीं रहेगी अब फिर से एक बास थेकूँ LGBT.CLC.int ओके एकजाम होगी, वीड़ियो सोल्पी देख लिया, डाओट खतम होगे, आंसरों मिला लिए, नंबर चोड लिए, ओके डीयर, ये रिजल्ट की साइड खुलेगे तिन तरी कोई पांच बजे देखो ये रहा अपना रोल ओमर फीड करो अपना मोबाइल ओमर फीड करो अब रुसकार कर दिये जाएंगे वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखाऊगा ना कि किस जिले में हम लोग दाना उसा बिलकुल 29 के 29 जिले में खुद कवर करने आऊंगा नो डाउट लोड रहेगा बागदूरी रहेगी लेकिन दोस्तों जहुपड़ीं बैटी खोपड़ीं को आगे बढ़ाना परतीबाओं को तलास कर आगे लेके जाना मेरे जैसे बहुत से और भी श्रवन गाउ कोचिंग स्टार्ट किया था माफी चाहता हूं गलत सब्सक्राम ले रहा हूं अपने आपने केरियर का स्ट्राइड के स्थाई आज तो लोग नकल करते हैं यहां आज तो चलते बाजार में कोई भी अपने खेला लगा लेता है लेकिन हमने सीकर की जमीन पे एक बीज बोया तो आज 270 गार्डियन साब सोचके देखो जाजस्तान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एक्जाम पेपर की क्वालिटी आपके सामने है अल्टीमेट पेपर उसका रिजल्ट कब आएगा आप वीडियो सोलिशन देख रहे हैं आप की देख रहे हैं उसके बाद फंक्शन और हर जिले पर आकर ऐसा नहीं कि एक्जाम कराणी फिरिम में आओ शीकर आजाओ मारे पुरुस्कार लेने क्यों भाई सीकर क्यों आओ सीकर दो बाद की बात है आपके जिले पर आकर आपका पुरुसकार बितुन क्या जाएगा डैट माप जिरूर फ्लीज दूज वाच कर ले हाँ पुर्षकार वितना समारों में सभी मेरे अपने साधरामंत रिते हैं जिन बच्चों ने एक्जाम दी है उनको तो आने आना है अन्य बच्चे भी मोटिवेशन सेमिनार भी होगा वहाँ उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं वसे इस कोरणा के टाइम मे मेरे शाम के लाइव सेस्टन से बहुत से परतेक्ष एपरतेक्ष मेरे अपने जुड़ेवे हैं आपको धाना ना वे डेली शाम को साधे 6 वजे CLCC कर फेस्पूट पेज, CLCC कर यूटूब चैनल और श्रवन CLC मेरे तो पेज है उन सब पे साधे च लाइव आता हूँ आज म करशन की बात आज बहुत अच्छी लगी कि करम को मन से किया जाए तो फल की इच्छा करने कहा हो सकता नहीं है फल बगवान अपने आप देता है तो देरा CLC को ओके वापस पॉइंट काते हैं ठीके डियर रख्जाम होगी वीडियो सोर सुन्दे के लिए कि आ गई 5 मार्श से सोडा मार्श तक आपको फंक्षण में आना है अब फंक्षण में आने के लिए पुरुषकार के लिए आपको अपने एड्मिट कार्ड प्रिवेस पत्र की कोपी साफ लानी होगी और एक बात बदेर करना चाहूंगा जब फंक्षण मनी आपाए तो फिर पुरुषकार देने के लिए साइस्टा की विवसाइक जिम्मेदारी नहीं है फिर भी हमारी है हाँ सीकर कभी आओगे तो दिये दिया जाएगा आप सोचो कि उधेपूर कार के लिए आपको अधार कार्ड बेसाफ लाना होगा और इसके लावा मैं इस वीडियो से सब अपनों से पील करता हूं जो जितना जानते हैं जो जीतना जानते हैं रोकाम सिकाती है सी एल सी जीतना सिकाती है जीना सिकाती है ये सुनना देखना है आपका अपना श्रावन आपके खुद के जिले में आ रहा है आपसे बात करने के लिए हर दिन सुबह शाम दोनों टाइम मीटिंग्स लोड रहेगा और फिर भी जुनून है फिर किसी जौपनी भी बैटी को को आईटीम भीजना है फिर किसी एक सामाने से परवार के बचे को दिली था है बहुत चांपों की भाजई बढ़े में होते हैں जिनके घर में अर्थ भी है गाइडलाइन भी है श्रवन और सीलसी तो उनके सार्थी है जिनके घर में यह नहीं पता आईटी मेडल का होती है अर्थ का भी थोड़ा भाव है थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है और गवराय नहीं आपके साथ आपका श्रवन है ना आपकी कि दिन किस जिले में आपका फंक्शन उस तिन आना है डेड़ से दो गंटा आपके साथ रहूंगा बाते करेंगे और मेरे सारे अपने प्लीज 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 निवेदर आपके भाई का सारे अपने इस विजो सव में इसको नाम विजो सुनेंगे पर पुर्सकार वित्रों समरो बोल दो चाहिए विजो सो बोल दो आप सब साधरामंति से ओके तैंक्यों जैसील सी तोड़े विल डिसकास अबाउट डि करा था तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा फोर्ट ऑप्सन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सेकंड कुशन है हमारे पास एफ एफ फीस फोकल लेंट ऑफ दे लेंस देन दे पावर ओफ एलेंस विल भी बहुत इंट्रेस्टिंग कुशन है आप लोगों को ध्यान रखना है कि यहां पर पूछा क्या गया है देखिए हमें पूछा है पावर देखिए हम जानते हैं कि पावर का फोर्मूला क्या होता है वन अपोन अफ देखिए अब देखिए वन अपोन अफ हम बात करें तो यहां पर कोई भी ऑप्शन जो ऐसा नहीं है वो सिंपल वन अपोन अफ का हो क्यों क्योंकि यहां पे हम जानते हैं कि यह जो पूरा का पूरा फॉर्मूला है यह मीटर के लिए काउंट होता यानि इन मीटर जब भी हम बात करेंगे इन मीटर जब भी हम बात करेंगे तब हमारे पास यह फॉर्मूला काउंट होएगा यानि हम मीटर की बात करें यहां पर ध्यान रखना है लेकिन यहां पर तो देखिए 100 आ गया तो यह क्या हो गया बिलकुल ही wrong हो गया यहां पर one upon में 100 आ गया तो यह भी क्या हो गया बच्चों बिलकुल wrong हो गया अब हम चलते हैं इन options की तरफ first or second की तरफ की कौन सा correct होगा तो देखिए हमने बोला कि य सेंटीमीटर बोल रहा है इसमें भी क्या बोल रहा है यह सेंटीमीटर बोल रहा है तो अब हम क्या करेंगे तो simply हम क्या करेंगे इस मीटर को चेंज कर देंगे बच्चों किसमें सेंटीमीटर में तो बहुत ही अब यह किशन क्या हो गया आसान सा हो गया करिया आप लोग मि का फॉर्मूला है वो क्या हो जाएगा 100 divided by बड़ा ही आसान सा किशन था और फाइनली हमारे पास यह आंसर आया है इन सेंटीमेटर तो हंड्रेड अपॉन एफ किसमें सेंटीमेटर में क्या हो जाएगा अपना आंसर यानि यहां पे फॉर्स्ट ऑप्सन क्या हो जाएगा बिल फॉकल लेंथ एफ अब्जेक्ट इस प्लेस्ट एट डिस्टेंस एफ इन फ्रंट ऑफ इट फ्रॉम देपॉल प्रोड्यूस एड्स एन इमेज इस एट यानि हमें देखना है कि उत्तल दरपन की फॉकस दूरी एफ है एक वास्तविक वस्तु को जब दरपन के ध्रूँ से अफ दूरी पर रखा जाता है तो प्रतिविम कहां बनेगा बहुत इंट्रेस्टिंग कुशन है तो हम जानते हैं कि यह जो प्रतिविम है यह बनेगा आफ बाइटू यानि आधी फोकल लेंथ पे चलिए हमारे पास क्या है कोई नीट्रल बोड़ी है अगर हमें यहां सी इल्लेक्टरोन रिमूव करना है तो दिमाग लगाईए जब भी हम यहां सी इल्लेक्टरोन रिमूव करेंगे किसी भी neutral body में से तो ऑटोमेटिक सी बात है कि जो भी sign आएगा वो क्या आएगा positive का sign रहेगा यानि हमारे पास positive वाला ही आंसर आएगा neutral में से minus में बाहर निकालना है तो सीधी सी बात है positive वाला answer आपको टिक करना था तो यहाँ पे positive वाले इतने सारे option से अब बात ही हम electron की बात करें 1.6 into 10 to the power 19 उलाम क्या होता है चार्ज होता है तो यहां से अगर हमें 10 to the power 10 जो है वो remove करना है तो सोचे अगर हम यहां से remove करेंगे 10 to the power 10 को तो यह इस में से minus हो जाएगा तो 19 में से अगर हम 10 minus करेंगे तो finally हमारे पास आंसर क्या आजाएगा 10 to the power minus का 9 यानि B option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct हो जाएगा next question देखेगा आप लोग next question है the V.I. graph characteristics of four circuit elements are shown below which among the following is an ohmic conductor यानि हमें देखना है कि जो भी अपने पास ohm low है उसके according कौन work करता है इन चारो graph में से तो ohm low क्या बोलता है बच्चों कि जो V होता है वो directly proportional किसके होगा I के होगा यानि जैसे जैसे V increase होगा वैसे वैसे I भी क्या होएगा increase होगा तो यहां पर देखिए ऐसा graph कौन सा है क्या यह graph V और I के directly proportional को बताता है नहीं बिलकुल भी नहीं शो कर रहा है प्रोपोर्शनल को सो कर रहा है किया यह V और I के directly proportional को सो कर रहा है यह भी नहीं कर रहा हम देखते हैं की V और आई के में अगर हम बात करें तो मैंने X-axis पर V жизни को रखा podcasts बढ़ते रखा PDF साथ क्या हो जाए गा increase हो जाएगा तो ऐसा graph हमारे को third option में मिल रहा है यानि third option क्या हो गया बिलकुल correct next question देखिए next question है the magnetic field produced due to circular wire at its center is यानि किसी गोली तार द्वारा उत्पन चुम्द की छेतर इसके केंदर पर होगा तो हमें ये देखना है तो हम जानते हैं कि बिलकुल center की अगर बात करें तो हमें सा perpendicular होता है क्या होता है बच्चों परपेंडी कुलर होता है तो answer क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए fourth option perpendicular to the plane of the wire चलिए next question देखते है next question है potential difference between a live wire and the neutral wire तो हम जानते हैं कि अगर हम किसी neutral wire की बात करें और किसी live wire की बात करें तो वहाँ पर हमें सा जो difference होता है voltage का वह होता है 220 voltage यानि भी option क्या हो जाएगा बिलकुल correct next question देखिएगा आप लोग next question है हमारे पास 8th number question electric motor conversion बिलकुल आसान सा question है कि electric motor convert किसको करती है तो हम जानते हैं electric motor है तो electrical energy को convert करेगी क्या करेगी electrical energy को convert करेगी किसमे mechanical energy में तो यहाँ पर option देखिएगा electrical energy into mechanical energy यानि second option क्या हो जाएगा बिलकुल ही correct हो जाएगा I hope आप लोगों को समझ आ रहे होंगे सारे के सारे solutions अब हम बढ़ते हैं 9th number question की तरफ देखिए 9th number question है electron enters a magnetic field whose direction is perpendicular to the velocity of the electron then यानि हमें यह देखना है कि एक electron चुम्ब की छेतर में प्रवेस करता है यदि चुम्ब की छेतर की दिसा electron के लंबवत हो तो हमें पता है कि perpendicular जब भी होता है तो वहाँ पर answer क्या आएगा the speed of the electron will be remain same perpendicular की बात कर रहे हैं तो हमारे पास बिलकुल ही सेम रहेगी जो भी इलेक्टरोन की speed है तो 9th number question भी बच्चों आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब हम चलते हैं next question की तरफ देखिए next question है हमारे पास the major cause of environmental pollution is यानि परियावरन पर्दूशन का सबसे बड़ा कारण है तो हम जानते हैं कि जितना भी fossil fuel होता है उसका हम यूज करते हैं तो उससे harmful gases release होती है तो इसका सिदा सांसर क्या चला जाएगा use of fossil fuels next question देखिएगा आप लोग next question है 11 number question today which renewable energy source provide the India with the most energy यानि हमें देखना है कि कौन से यहां पे option है कौन सा option है जो आज नवीनी करने योग्य उर्जा श्रोत का सबसे अधिक energy प्रदान करने वाला हो तो हम जानते हैं कि solar energy बहुत ज्यादा हमें हमारे लिए useful है चलिए अब हम देखते हैं 12 number question which color of visible light has minimum frequency यानि हमें देखना है कि minimum frequency जो है उसका कौन सा रंग होता है किसी द्रश्ची प्रकास के लिए question है याँ पर which color of visible light has minimum frequency तो frequency के अगर बात हो रही है तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कौन सा वर्ड विबग्योर देखिए बहुत ही आसा वर्ड है विबग्योर सभी लोग जानते इस वर्ड को देखिए यह जो विबग्योर होता है अगर हम इसकी बात करें तो हम जानते है कि यह order होता है wavelength के लिए बच्चो किसके लिए होता है wavelength के लिए यानि अगर मैं हिंदी में बोलू तो यह हो जाता है तरंग देरी के लिए यानि रेड की जो wavelength होगी वो सबसे ज़्यादा क्या होगी इन समय से सबसे ज़्यादा होगी और अगर violet की बात करें तो क्या होगी स किसकी हो जाएगी बच्चों वोईलेट की तो फ्रिक्वेंसी अधिक्तम करना है अपने को किसकी वोईलेट की और फ्रिक्वेंसी मिनिमम करना है अपने को किसकी रेड की तो देखिए यहां पर क्या है मिनिमम है तो मिनिमम के लिए आंसर क्या जाएगा बच्चों रेड तो मै यहां पर red क्या कर लिया बिल्कुल correct लेकिन आप देखिए यहां पर Hindi मीडिय में द्रश्य प्रकास में अधिक्तम आवर्ती वाला रंग है यानि हमें यहां पर थोड़ा सा translation में problem हो गई यानि यह है minimum और यहां पर क्या लिखावा है अधिक्तम अगर हम अधिक्तम से सोल करेंगे तो अपना answer क्या आएगा बच्चों वैलेट यानि बेंगनी आएगा तो हम जानते हैं किसी भी exam में English को correct मानते हैं पर फिर भी हम Hindi वालों को भी हतास नहीं करेंगे और हम इस question का क्या दे देंगे आप लोगों को bonus तो आप लोगों कि तो मज़े हो गए जिनके गलत हुआ उनके तो क्या हो गए बहुत मज़े हो गया यानि फाइनली आपको इसका bonus मिल रहा है लेकिन इसका करेक्ट टांसर करेंगे minimum तो इसका करेक्ट टांसर क्या जाएगा बच्चों रेड तो concept समझना बहुत जरूरी है तो हमारे को concept पूरा का पूरा समझ में आ गया कि कैसे विब की और को लिखना था कौन सा wavelength का order था और कौन सा order frequency का था तो फाइनली इस solution से आपके क्या हो गई बल्ले बल्ले हो गई यानि आप लोगों को bonus मिल गया चलिए अब हम देखते हैं next question 13 number question an object is placed 40 cm from concave mirror mirror कौन सा है हमारे पास concave है और 40 cm दूर पॉल से रखा गया है और इसके focal length जो है वो 20 है तो हम जानते हैं कि अगर focal length 20 है और उसकी बिलकुल double पे क्या रखा है कोई भी object रखा है तो हम जानते हैं mirror mirror की जो image होगी वो क्या होगी बिलकुल ही real होगी inverted होगी और क्या होगी size में same होगी वोगी focal length के double पे रखे हुई यानि first option क्या हो जाएगा बिलकुल correct हो जाएगा अब हम देखते हैं यहाँ पे 14th number question equivalent resistance between A and B will be यानि A तथा B के मध्यतुल्य प्रतिरोथ होगा तो सबसे पहले तो हमें इस diagram को देखना है बच्चों देखिए हम यहाँ पे कौन सी resistance को indicate कर रहा है तो हम जानते हैं यह parallel है यह जो पूरा का पूरा आप लोगों को resistance दिखाई दे रहा है तो यह parallel का है तो हम इसका formula जानते हैं कि 1 upon जो R होगा इसका किसी parallel के लिए formula होता है 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 देखिए यहाँ पे अपने पास R1 कितना है 10 त 4 वन अपन आर क्या हो जाएगा देखि आरवन कितना है 10 तो मैं आने यहाँ पर लिख लिया 1 upon 10 r2 भी आ पने पास 10 तो मैं आहां पर लिख लिया 1 upon 10 प्लस R3 भी कितना है 10 तो मैं यहाँ पर भी लिख दिया 1 upon 10 चलिए इसको मुझे एक बार हटाना पड़ेगा देखिए अटा देते हैं इसको एक बार और फाइनली हमारे को यह ध्यान रखना है 1 upon our request to 1 upon 10 प्लस 1 upon 10 प्लस 1 upon 10 तो क्या लिखा था हमने 1 upon our request to 1 upon 10 प्लस 1 upon 10 प्लस 1 upon 10 अब देखिए सौल करेंगे बिल्कुल आसान सा है सौल कर लेते हैं तो यहां पर अलसीम आजाएगा हमारे पास कितना बच्चों 10 आजाएगा यहां पर क्या हो जाएगा 1 प्लस 1 प्लस 1 तो यहां पर क्या आ गया बच्चों 3 by 10 कितना आ गया 3 by 10 चलिए हमें तो क्या निकालना था और निकालना था तो हम इस पूरी की पूरी डिजिट को क्या कर देंगे उल्टा जिस पूरा का पूरा उल्टा कर देंगे तो देखिए इसको उल्टा करेंगे तो क् 40 है यानि हमें option तो मिला ही नहीं तो एक बार फिर आपको क्या मिल जाएगा इस क्रिशन का बच्चों bonus मिल जाएगा लेकिन concept सीखना चुल रही है तो यह क्या हो गया बच्चों इसका concept हो गया तो concept आप लोगों को ध्यान रखना है यहां पर option क्या होना था 10 by 3 होना था लेकिन टाइपिंग मिस्टेक से यह सिर्फ और सिर्फ क्या बच गया 10 बच गया तो गबराना नहीं है आप लोगों को आप लोगों को यहां पर क्या मिल जाएगा bonus तो आप आप लोगों के concept समझ में आया होगा 15 नंबर क्यूशन है हमारे पास एचास पार्टिकल मूव्स विद व वेलोसिटी तथा बी चुम्ब की छेतर में गति करता है तो कर्ण पर जो आरोपित फोर्स होगा वो क्या होगा तो हमें देखना है किसका correct answer क्या होगा क्या हो फोर्स always 0 होगा नहीं हमें पता नहीं होता है 0 कभी भी 0 नहीं होगा 0 if B vector are perpendicular या 0 if B vector and V vector are parallel तो हमें पता है कि अब भी हम parallel की बात करेंगे B vector and V vector के तब हमारे पास जो magnetic force है वो क्या होएगा 0 होएगा चले नेक्स्ट कुष्छन लास्ट क्यूशन है physics part का वर्टुल इमेज लार्जर दें दी अबζेक्ट केइन भी देखीए सीधी सी बात हे वर्टुल की अगर हम बात करें और लार्जर इमेज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो यूज करेंगे मीरर वो क्या होगा हमेसा कौन के होगा तो क्यूशन नमबर 17 से स्टार्ट हो रहा है कैमेस्ट्री पार्ट और क्यूशन नमबर 13 तक रहेगा जिसमें हमारे पास देखिए पहला क्यूशन जो है वो कुछ इस प्र है टूश्चन जिंक जो वह गेन कर रहा है वह झानते हैं जब भी इलैक्टरण गेन होता है अदुशन इसका होता है और अलॉय क्या है एक मिक्सट्र होता है जो बहुत सारे मेटल से मिलके बना होता है तो brass जो है alloy हो गया अब हमें बात करनी है कि इस brass में कौन-कौन से metals जो है वो use होती है तो हम जानते हैं कि brass के formation में copper and zinc जो होती है वो very useful होती है तो copper और zinc का जो mixer होता है वही क्या होता है brass चलिए अब हम चलते हैं next question की तरफ next question है luster is a हमारे पास options है sign property sound property तो देखिए हम जानते हैं कि जो luster होता है और वो एक sign property होती है यानि जब भी कोई metal sign करती है तो वहाँ हम time use करते हैं luster तो यहाँ पी first option क्या हो जाता है एकदम correct चलिए अब हम चलते हैं next question की तरफ next question है which of the following is a false statement यानि wrong statement को हमें यहाँ पे select करना है देखिए oxygen is a non-metall यह तो correct है iron is a metal यह भी correct है mercury is a metal यह भी correct है last option is germanium is a metal यह एक wrong statement है because germanium क्या होता है एक metalloid होता है क्या होता है बच्चों germanium एक metalloid होता है तो साफ और हमें अच्छे से दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे लिखा हुआ है metal जो कि क्या हो गया और रोंग हो गया अब हम चलते हैं next question की तरफ next question है a metal present in liquid state is यानि ऐसी कौन सी metal है जो liquid form में present होती है तो हम जानते हैं mercury क्या होती है liquid state में present होती है अब हम चलते हैं 22 number question which of the following is highly reactive metal यानि निम्न में से कौन सी अत्यधिक क्रियासील धातू है तो देखे बच्चों बिल्कुल NCRT की बात करेंगे हम according to NCRT इस question को solve करेंगे according to NCRT अगर हम चलेंगे तो NCRT जो है वो highest highest reactive metal according to reactivity series मानती है potassium को potassium देन आएगा sodium ओके तो यहाँ पर answer answer क्या हो जाएगा बच्चों second answer क्या हो जाएगा बिल्कुल correct देखिए अब इसका concept समझे अगर हम बात करें किसी भी metal की ठीक है यह तो अपना answer हो गया आंसर को छोड़िया concept को समझेगा परे हमारे पास क्या है metal है हमें देखना है कि सबसे पहले किसी metal की tendency क्या होती है metal की tendency होती है electron को donate करना तो हमारे पास यह options है तो हमें देखना है कि कौन सी metal जो है easily electron को donate कर देती है तो अगर हम periodic table कि बात करें तो सबसे पहले है तो देखिये जैसे जैसे हम ग्रूप में आप टू डाउन जाएंगे तो मैटल क्या करते हैं यहाँ पर लैक्ट्रम डोनेट करने की तंडेंसे ज्यादा से ज्यादा शोर करती है यानि सबसे गनेट कौन करेगा movies मतल् Table गर और अप्शंट में सीसी यम होता magnitude सीय जाता लोग सीजियम है आप Baptist स्टेंफ सोडियम है तो देखिए लीथियम है सोडियम है पोटेशियम है समझे का आप लोग तो तीन में से एजीले एलेक्ट्रों डोनेट कौन कर रहा है जो सबसे नीचे की तरफ होगा तो तीनों में सबसे नीचे की तरफ बच्चों कौन है पोटेशियम है इसका मतलब आंसर क्या जा रहा इसक of the following group contain noble metals हमें देखना था कि noble metals कौन कौन सी होती है तो हम जानते हैं noble metal होती है हमारे पास silver, gold and platinum तो हमारे पास option जो है वो बिलकुल correct हो जाता है first option silver, gold and platinum देखिए next question next question है valency of magnesium is magnesium की valency आप लोगों को बतानी है तो सबसे पहले हम यहां पर लिख लेते हैं magnesium, magnesium का atomic number होता है वो होता है बच्चो 12 अब हम इसका electronic configuration लिखते हैं तो electronic configuration हो जाएगा 282 और यहां पर देखिए second cell में 8 electron आ गए first option यानि two answer is correct चलिये तो हम चलते हैं next question की तरफ an aqueous solution with pH equals to two is यानि जो pH two solution है वो किस nature का होगा तो हम जानते हैं कि अगर pH seven होती है किसी भी solution की तो हो neutral होता है और 7 simplist से अगर कम pH होगी तो वो साराane solution क्या हो जाएगा वच्चो इसीडिक हो जाएगा और 7 से जादा pH है तो हो क्या हो जाएगा basic solution हो जाएगा और हमारे पास यहां पर question में है पिЕस तो तो हमारे आखिए के सारे questions चलिए अब हम देखते हैं अगला question the chemical formula of gypsum is बहुत ही easy question था कि gypsum का chemical formula क्या होता है हम जानते हैं कि calcium sulfate के साथ अगर two molecule of water aid हो जाए तो यह बन जाता है हमारे पास gypsum तो यहाँ पे C-A-S-O-4.2 क्या हो जाएगा gypsum का correct answer चलिए next question which of the following is a base यानि base कौन सा है हमें देखना है देखिए NS3 के अगर हम बात करें तो NS3 के पास क्या होते हैं two lone pair होते हैं और lone pair अगर donate करने की tendency हो तो वो क्या कलाता है base कलाता है तो यहाँ पे NS3 क्या हो गया base पर फिर भी हम यहाँ पे options देखते हैं देखिए असील क्या है अच प्लस donate करने की tendency रख रहा है यह acid है अस 204 भी क्या है acid sulfuric acid अचनो 3 भी क्या है acid है तो हमारे पास question था base कौन सा है तो base का answer क्या आगया simply second option यानि ammonia चलिए next question देखिए RCU plus plus one electron ठीक है this is हमें देखना है कि यह जो reaction है यह क्या denote कर रही है देखिए यह copper plus one electron gain करा और अभी अभी एक ऐसा question आया था उसमें हमने देखा कि जब भी electron gain होई क्या होई बच्चों gain होई तो उस reaction को हम क्या बोलते है reduction बोलते है यानि यहां पर कौन सा option correct हो जाएगा बिल्कुल correct हो जाएगा यहां पर second option चलिए अब हम चलते है next question की तरफ among the following which is metaloid यानि metaloid कौन सा है तो बिल्कुल इजी सा है metaloid कौन कौन से होते हैं आप लोग जानते हैं प्रियोडिक टेवल आप लोग उन्हें पड़ा होगा तो उसमें हम देखते हैं कि जो germanium होता है वो क्या होता है एक metaloid होता है जबकि यहां पर जो आपको दिखाई दे रहे हैं other element वो metaloid नहीं है चलिए next question देखते है the following reaction is an example of यानि जो reaction दीवी है ये कौन सी reaction का example है तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर एक reactant है और reactant break हो रहा है product में जब भी reactant break होता है तो उसे हम कौन सी reaction बोलते हैं decomposition reaction कौन सी बोल देंगे बद चो डी composition यानि यहां पर first option एकदम करेक्ट हो गया next question है which of the following is a strong acid हमें देखना है कि strong acid कौन सा होता है देखियो option is strong acid होता है क्या oxalic acid strong है नहीं क्या ethanoic acid strong है नहीं ethanoic acid और oxalic acid दोनों ही कैसे होते हैं बच्चों और weak होते हैं जब कि अस्टू असोफर यानि sulfuric acid क्या होता है strong acid होता है यह option क्या हो जाएगा एकदम करेक्ट चलिए next question देखते हैं फॉर्मूला ओफ हो जाता है f203.xs2o में यह जो फॉर्मूला है यह आईरन की रस्ट का फॉर्मूला हो गया वेरी वेरी important है यह f203.xs2o बहुत ही अच्छा सा question था तो आप लोगों को इसका अंसोटिक करना था f203.xs2o अब हम चलते हैं next question की तरफ the substance formed in a reaction is called यानि किसी भी reaction में अगर कोई substance form होता है तो वो substance क्या क्या लाएगा हम जानते हैं कि कोई भी मान लो a plus b है और इस reaction से कोई c substance form हो रहा है तो c को क्या बोलेंगे product बहुत ही एजी सा अंसोर था तो हमारे पास यहां पर option second क्या हो जाता है बिल्कुल correct हो जाता है तो थर्टी फोर नंबर किशन है स्ट्रोमा में मैट्रिक्स में light reaction नहीं होती है light reaction सिर्फ और सिर्फ ख्लोरब प्लास्ट के ग्रेणा के अंदर होती इस परकार की structure सो थी गरेना की तो ये ग्रेना के structure में आप देख सकते हैं कौन सी reaction होगी बच्चो लाइट reaction होगी जब हम डार्क reaction के बात करेंगे तब हम किसको देखेंगे स्ट्रोमा को देखेंगे तो हमें सिर्फ और सिर्फ light reaction के बारे में पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा ग्रेना यानि सेकंड option बिलकुल करेक्ट हो जाएगा next question देखेगा आप लो 35 नंबर किशन है CM pathway occurs CM pathway होगा बहुत ही आसान सा question था ये next question देखिए 36 number question wings of bat and wings of birds are example of तो हम जानते हैं कि जो चमकादर के punk है और जो पक्सी के punk है इन दोनों की structure क्या होती है बच्चों different होती है structure क्या होती है different लेकिन जो work होगा वो work क्या होगा दोनों का ही बच्चों same होगा तो जो work same होता है structure different होती है तो इस type organ को हम बोलते है analogous organ कौन सा बोलेंगे बच्चों analogous organ next question देखिएगा यहाँ पर select the incorrect one in the following यानि निम्न में से असत्य को आपको छाटना है तो देखिए यहाँ पर first option है राइजोम ginger बिल्कुल सही है ओके यहाँ पर देखिए tuber and potato भी सही है लेकिन आप देख सकते हैं bulb कभी भी sweet potato नहीं हो सकता यानि fourth क्या है बिल्कुल incorrect है नेक्स्ट किशन की तरफ हम चलते हैं नेक्स्ट किशन देखिए 38 नंबर किशन नेम देपार्ट आप दो ब्रेइन देट कंट्रोल्स involuntary action यानि जितने भी हमारे बोडी के अनेचिक वर्क होते हैं उनको कंट्रोल करने वाला होता है medulla oblogata यानि यहां पर fourth option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct next question देखिएगा आप लोग next question 39 number question है what is the unit of inheritance in living organism यानि living organism में जो अनुवानसिकता होती है उसकी unit क्या होती है तो हम जानते है gene क्या होती है इसकी unit होती है बहुत ही आसान से किशन था देखिए next question what is the name of the stomach cell that secrete hydrochloric acid बचों जानते है hydrochloric acid जो होता है वो parietal cell से secrete होता है तो यहां पर parietal cell है first option में तो यहां पर first option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct next question देखिएगा which plant hormone is responsible for closing of stomata तो stomata की closing के लिए acid जिम्मेदार होता है और उस acid का नेम होता है abscessic acid तो option number हमारे पास first क्या हो जाता है बिल्कुल correct बहुत ही आसान आसान से question है जलिए next question देखते हैं 42 number question chemicals which are released add the synaptic junction बच्चो धान रखना synaptic junction पे जो chemical release होता है उसे हम बोलते हैं neurotransmitter fourth option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct यानि synaptic junction पे release होने वाला hormone होता है neurotransmitter fourth option is correct देखें next question है 43 number question हम जानते हैं कि जो fertilization होता है वो कभी यूट्रियस में नहीं होता है fertilization हमेशा fallopian tube में होगा यानि second option क्या होता है बिल्कुल यहां पे correct fallopian tube देखें next question है 44 number question ozone layer is depleted by which gas तो हम जानते हैं ozone layer को ज्यादा से ज्यादा affect करने वाली जो gas होती है वो होती chlorofluorocarbon यानि यहां पे C of C second option क्या हो जाएगा बिल्कुल correct next question की तरह बढ़ते हैं next question 45 number question is not an example of in-situ conservation यानि in-situ conservation का example नहीं है तो देखें हम बात करते हैं देखें biosphere reserve in-situ का example है national park भी क्या है in-situ का example या पर सारे के सारी क्या है in-situ example जबकि जो botanical garden है वो एक in-situ का example नहीं है next question देखते हैं 46 number question which of the following ratio is the genotypic ratio of di-hybrid cross यानि हम बात कर रहे हैं di-hybrid cross की और उसमें हम देखना है देखते हैं genotypic ratio क्या देखते हैं genotypic ratio देखें एक होता है phenotypic ratio अगर यहां पर किशन पूछा होता phenotypic ratio तब तो आप बिल्कुल correct करते हैं 9331 इस ratio को लेकिन यहां पर किशन को आप लोगों को बहुत ध्यान से पढ़ना था पूछा था जिनो टिपिक ratio तो हम जिनो टिपिक ratio की जो बात करते हैं तो यह ratio होता है और वन टू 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 फोर वन टू रेशियो वन रेशियो तो अगर आप लोगोंने सेकंड आप्शन करा होगा तो यह रॉंग होगा क्योंकि यह तो phenotypic ratio होता है बच्चों पूछा जिनो टिपिक रेशियो है तो जिनो टिपिक रेशियो यानि थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं 47 नंबर किश्चन देखिए 47 नंबर किश्चन वेजिटेटिव प्रोपेगेशन रेफरस्टू टू फोरमेशन आफ न किश्म 2003 नहीं करते हैं तुझाँ जहां जहां फ्लोवर राया है तो उस्यच्शं को आप सीदह सा कट कर दीज़ेदगे इसमें फ्लोर है TO versuchen क्या हो गया कट यहां पे फ्लोवर है क्या हो गया कट लेकिन आप देख सकते है तेनों ुए किसमें होती है वग में इसे नहीं हो होता है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन तो यहां पर फॉर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट चली नेक्स्ट किशन की तरह बढ़ते हैं 48 नंबर के शर्व जाइगोट विच हैज एन एक्स क्रोमोजोम इन हैरिटेड फ्रॉम दे फादर विल डवलप तो हमारे हमारे पास फादर से हमें एक्स क्रोमोजोम मिला है और फिमेल के पास क्रोमोजोम एक्स एक्स होता है तो फिमेल हमेसा एक्स क्रोमोजोम ही देगी तो यहां पर देखिए एक्स क्रोमोजोम फिमेल का हो गया और मेल का भी क्या हो गया एक्स क्रोमोजोम तो दोनों लेखिए एक युगमराज जिसमें एक्स गुर्ण सुत्र की वनसान गती पिता से प्राप्त होती है वह विक्सित होगा तो उससे क्या फॉर्म होईगी गल यानि लड़की का बढ़त होईगा चली नेक्स्ट किशन की तरफ हम बढ़ते हैं 49 नंबर किशन है इवलुशन ऑफ वाइड के बेस इस एन एक्जामपल ओफ तो हम जानते हैं कि जो वाइड के बेस होती है उसका एवलुशन एक अच्छा एक्जामपल है किसका आर्टीफीशल सेलेक्शन का तो यहां पर फॉस्ट ऑप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट नेक्स्ट किशन देखिए ला किड्मी से होएगा फिल्ट्रेशन जो होगा वो किड्मी से होएगा ठीक है उसके बाद अगर हम बढ़े तो यूरेटर की तरफ यूरेटर आएगा देन हम बात करते हैं तो यूरीनरी ब्लेडर में यूरीन इखटा होएगा यूरीनरी ब्लेडर में यूरीन क्या हो right pathway kidney kidney then ureator ureator then urinary bladder and last is urethra it mean fourth option is correct hello dear student myself Narottam Jaini team mathematics today we will be discuss the DTSC solution of class 10th question question number 51 वान है x-a whole square x plus whole square y plus b whole square और यह equal to 4x by और आपको इसकी value बता कर नहीं है ठीक है तो अब में इसका whole square करता है x square plus a square plus 2ax plus y square plus b square plus 2by equal to hooga 4ax 4 को उन्दर multiply कर दो 4 by x is four plus square minus two a 2 square x plus e square minus two x y square plus b square minus two by equal to 0 अब यह फॉर्मुलावढ वन गया और यह वन गया x minus e k dow se square यह वन गया y minus b थीका होलो स्क्वार का और destro में जीरू आगला क्लियर है अब इसके हम इम्पोनिद वह ख होगा कि यह एक स्क्वाइर नंबर है स्क्वाइर को मतलब यह पोजिटिव होगा नेगेटिव नंबर का स्क्वाइर भी क्या होता है यह भी पोजिटिव वेल्यू है और यह भी पोजिटिव वेल्यू है क्योंकि यह स्क्वाइर है स्क्वाइर एक पोजिटिव नंबर होता है ठीक है तो दो पोजीटिव नंबरों को एड़ करने पर 0 आ सकता है क्या कभी भी नहीं आएगा दो पोजीटिव नम्बरों को एड़ करने पर 0 कभी नहीं आएगा तो इसका मलब क्या होगा एक केस में पोशीबल है यह भी 0 होगा और यह भी 0 को दोनों 0 गोल होगी तब जीरो प्लस जीरो एकुल टो जीरो होगा अब आपको इसकी बता कर नहीं है तो एक्स की जगह तो ए रख दो यह जागा ए और य की जगह बी रख दो और टो स्कालिकिए खिर्स जार पोल टो च्रुम आपको और अप्ससिट होगा यहां में वन परिसनट यहां पॉंस होगा त्वी कनले हो गया तो क्या आग्या एकस्फी को चेंट होगा तो एक रोच सेनट है जाल्क होगा नद्स निचनल उर्ग दंड्ल इसाइक तो किसके एक क्वेखण है एकवल टू वन परचेंट ओव एक्स का वन 30% एक्कुल्ट होगा 1% of y y का 1% के एक्कुल है यह बहुत गया यहां से आ गया वाइक क्या आ गया एक्स जेड़ा गया एक्स जेड़ा एक्स प्रक्रेशन बन गई एंदा वेलियो इसकी विली बतानी है तो यह एक्स के लिए आ रख देता हूं मैं यह एक्स के जगा क्या यह बनागा वाइक को टूट गया प्लस माइनस बने लेंगे मनी लेंगी ठीक है वाइक की विलीव यह आ रखेंगे यह फिर रख दो यह एक्स फोल्ट एक्स एक्स कि तागहा वां तो यह होगा एक्स स्कुर्ट विए पोजिटीव एल्यू ही लेंगे और एक्स और और येवरी और यह रखान दोडिए यह की कि दो यह ऑर नगाल लीए वन प्लॉस वन पलस वन प्लस वन इंट यह यहां प्लस वन प्लस वन प्लस मअल अंसर क्या होगया 3 कुछ देख सब्सक्रीं प्लड़ कर दो अलेसे इसको कुछे बनक्स सब्सक्राइब लोगा तो आप दे दो बर् Haj zal जायेगा 5 125- CO2 26 आugaus यह गए उलत नेकला है मैसलीक थीट फ्लस वन सब्सकेंर होगा नियुक्त थ्म फॉर्टों में एर प्लस एस श्गतिते हैं है ते व क्योड़ है है शुट्टीन के खोर्टक है यह इवैस्ट लाइं हुगे सुक्सेंल सुनिटर्डेश यह गया थे खि और बोटनीसक्षों आप और इसका कइब और इसका स्कार्णी परने पर इसके हुल को आरह तो यह किया एकाव है आप इसक्लिष के लिए एहाल के राइथ लाइए राइंगल हो गए लिएक टोपर एका आwood निकालन burner ट्राइसेक्षन के कोडिनेंल निगाल शेय तिरी विवाजकष्ट तीन व्वाजित करने वाले विंदू के नि तिसके समझ निकाने तो यह पॉइंट है इसके कोडिनेट आ ह NASCH 20 वणर आरो हर इसके कोडिनेट है हुआ तो इसको ट्राइव सेक्शन करने वले दोइंत में एक पॉइंट पॉइंट होगा एक पॉइंट आए अब सवह इंहेंढ fig cita 08zahl है यह टीनी ओपार्ट इक यकोला थे इसके होगे इसके हो . कि इसको यह दो इसके होगे आगर आप 1 ratio 2 अब सेक्शन फसेक्शन फ्र्मॉला एके सेक्शन फोर्म लगाना है तो सेक्शन कैसे होगा इसका सिग्षान सेक्षन इस ग्री count वॉज उसनघड़ा इस का यह सॉन विवॉ कुछ है इक शोटन पॉलिप्लाइया हो तो किया होगा इसको इसको होगा 3 और यह ओगा 5 by 3 एक तो गया 3 comma 53 एक दूसरा निकालने के लिए दूसरा निकालने के लिए आपको इसका कोडिने मेर निकालना है तो इधर तो टूरिश होगा दर वन रिशो गाथ होग हो यह होगा टू रिशो वन ओगा तू रिशयो वन होगा अब नीगालो इसको अतली से मिल्टप्लाय करेंगे तैन प्लस तू अपोन थी कमा होगा यह होगा 6 फ्लस ट्लस 1 comma अपवं 3 ए ट्वायलो बंट्री कितना होगा आप ale वर यह ओगा 7 by 3 तो यह दो कोडिनेट हो गए 3 और 5 by 3 4 और 7 by 3 तो फिर्स्ट आपका आशर हो गाए नेक्स्ट कुस्ट होना है कोडिनेट उता सरकम्सेंट्र त्राइंगल फूस वर्टेक्स आर यह तीन वर्टेक्स है तो इनका कोडिनेट निकालना है अब लेकिन इसमें हम एक चीज़ पता करें तो हम क्या करेंगे इसको देखो एक में इसका तरीका यह रहेगा ए भी सी यह आपका सी पोइंट है पहले आप त्यनों साइड़े पता कर लो तो इसका एक सेंपल साथ करीगा है सरकम्सेंट्र निकालने का सरकम्सेंट्र क्या होगा मतलब इन तीनों इन तीनों को वर्ट एक्स को डने वाला गएंट्र को तरफ करने वाला एक सरकल होगा पर वसका किंदन निकालना है ठीक हैकता अब नीख लो क्या आप निकालो लो एक बी ली कितना होगा आराम चै जीरो और एक एट का स्क़ेर गट इन कितना होगा दीन pública fc कितना होगा इसका difference होगा 6 और इसका difference होगा plus 8 8 का square यह होगा 10 तो आप इस चीज में नोटिस करो यह एक right angle triangle बन रहा है यहां पर यह right angle triangle बन रहा है तो यह इस तरह के से बनेगा देखो यह AC तो किती है 10 है यह तो 10 है यह A ले लो और यह C ले लो यह किता है 10 है और यह फिर B हो गया आपका और AB कितना है AB 8 है और यह कितना है 6 है BC 6 है यह आपका right angle triangle होने का और इन से पास होने वाला जो circle होगा इसका center निकारना है इसी को circumcents circumcents इसका center और एक concept लेगा इसका center होगा वह hypotenuse का midpoint होगा पताया यह और C का midpoint है इसका क्या होगा तो गया 8 प्लस 2 कितना होगा 10 10 अपॉन 2 कितना होगा 5 और यह होगा 6-2 कितना होगा 4 यह हो जागा 4 अपॉन 2 क्या गया 5,2 5,2 इसका क्या होगा circumcents रोगा आपको यह confirm करना है यह राइट अंगल ट्राइंगल का वर्टेक्स है और राइट अंगल ट्राइंगल में हाइपोटेनियस का मिद्वोइंट ही आपका क्या होगा circumcents रोगा है है हाइपोटेनिस का मिद्वोटी सरकमजेंट होगा सेवन एक्स स्क्केर फिकल टो गया 50 एक्स अधरागे माइनश का होगया सेवन एक्स का फिप्टी एक्स आए गाए से वनल हो गया और से वनस प्रटान सो गया और से इंसी SEC प्रटान शवन तक फिल्कूल कि क्म निकाल उर मीका साथ कि पॉर इस o कि घात 700 क्या होगा 500 से बड़ा होगा यह मैंने स्क्वाइब करें दो नमबर धिरे-ध्री कंगा और सर्थ से डीक है तो यह कब होगा यान के वन अपन सुरी ऐसके लिए यानि कि एक्स पावर 700 700 से कम भी होगा ये तो कब होगा जब एक स्कुर्ण लूगा तब होगा ये कब होगा जब एक्स के लिए उन गाओ ये बंबाई 7 लूगा तब और के हैं के सैंट कि ए डुनम एडुँबने दून के कहरें है कि समूब टारोट आप जब fist की किसं का संब क्या होगा रिए सको पे काम मुझे हो फोर की पावर एक स्कोलेकर दो टू की पावर एक्स का ओल इसको है दो ऑप्यूब मिदो प्यूमों कुश्च हो एक सब्सक्राइब ऑफ छत्य तो मुल्टिप्ला होती है लगा को क्षेट ich कई तीम मышmmों कर छोकुआ और जको दो मुल्टिप्ला ती चवाय्य। क्मुमी से खती ईसको में एक फार की आधा वूणी को में और प्लस 128 इकवल टो जीनो एड़ अब यह तो की पावर 3 कितना होगा एट और एट और इतरी कितना होगा 24 और टो की पावर एक स्कोब आए सपोच को लेगं लो क्या हो जाएगा यह वाई स्कोएर माइनास को 24y ओर यह जाएगा प्लस 128 इक्वल टू जीरो यह जाएगा 128 इक्वल टू जीरो क्लियर है अब इसके फैक्टर होंगे यह जाएगा 32 देखू दो थार्टी टू जो सट और 122 ती तो चार हो सकते हैं गया नहीं हो सकते हैं तो होगा 16 इंटू इंटू टू इंटू टू यह होगा 16 और 8 होगा 16 और 8 होगे तो y square माइनस का 16x sorry 16y होगा 16y और माइनस का 8y और प्लस का 128 equal to 0 इसमें y को मनने आ गया तो हो गया y minus 16 इसमें 8 को मनना गया तो बच जाएगा y minus 16 equal to 0 तो y minus 16 और y minus 8 इसकी दो factor हो गए y क्यों लिए आ गई 8 और 16 वाइक की विली एक और 16 आ गई अब वाइक किसको सपोज क्या था आपने 2 की पावर एक्स को यानि कि एक बाल लिगो 2 की पावर एक को लिख सकते हैं कर तो की पावर 3 और एक टूँए पावर एक से कोल टूट क्या ले ना शिक्स्टिन को लिख सकते हैं टूपी पावर तो यहाँ से घ्सटेयर यह तिरी आ रिए यह चिले कि ट्यार यह पोर रही है तो सम जसंव नुटकिछ कितना होगा सेवन सम आ वह था सब्सक्राइबタ्र अगालован यूं ऽदिश पैस्टों सेवन समस्राम में चैवन किया रहता है तो मुद्स कह collectively करते हैं तोनों साइट इसका होली स्क्वार करेंगे तो क्या होगा six minus four x minus x square equal to क्या हो गया x plus four ka all square all square करें इसका six minus four x minus x square equal to होगा x square plus eight x plus sixteen अब यह इदर लगया x square इदर आखे क्या हो two x square और यह दर आखे कितना आखे 12 x और यह दर आखे minus six हो गया था 10 plus का 10 बच गया equal to zero दो सी डिवाइड करते हो पूरी एक्वेशन को तो हो गया x square plus का six x और plus का five equal to zero यह क्या आगा equal to zero अब इसके फैक्टर होंगे five four one इसके फैक्टर क्या होंगे five four one x square plus के five x plus के x plus five equal to zero दो दो के pair मनाएंगे starting दोनों में x को मना रहा है x plus five इसमें one को मना रहा है x plus five equal to zero यह हो गया x plus five और x plus one equal to zero x की वेलिए किती आगई minus one और minus five x की दो वेलिए आगई minus one और minus five लेकिन आप इन दोनों वेलिए को हमें इसके अंदर satisfy करके देखेंगे तो पहले में minus one करूं तो हो गया six into minus four into minus one और minus one का all square sorry minus one का all square का root equal to minus one plus four तो हो गया six plus four और यह minus one और इदर हो गया three इदर भी किता हो गया ten minus one ten minus one root nine root nine यह कितना हो गया three मतलब इसका minus one satisfy कर रहा है minus five को करें तो हो गया six into sorry six minus four into minus five minus minus five का whole square और यहां हो गया minus five plus four यह हो गया six plus twenty और यह मैंदस का twenty five और ईगल्र जोगं मैंनस one यहां ट्वैबगलाब हो गया minus one यहां इच्णीनुट सभाइस अध्यों इसका मतलब माइनस five इसको सब्सक्राइव माइनां सोन उगा मैंस उगा तो नंबरALD इसरों सुलिशन इस वरिए का उक्या होगा तो इसका loot इसके इस equation के roots क्या है P और Q आरे इंदा ratio P ratio Q में है इस equation के दो root होंगे alpha और beta इस equation के दो मूल होंगे मूलों का अनुपात यह तरगा alpha upon beta बालों इसके दो मूल होंगे एक तो होगा alpha और एक होगा beta तो alpha plus beta वो होगा माइनस का एन अपॉल होगा alpha into beta वो क्या होगा इंटु आएगा alpha into beta वो क्या होगा एन अपॉल है लोगा और एक आपको दो रहाए alpha upon beta की विल्युक्ति दे रखिए पी अपॉन क्यों दे रखाए यह कॉंसेप्ट होगा इसका इसके सब्सक्राइब यह लेता हूं इसको सोल करता हूं इसको सोल करता हूं पी अपॉन क्यों की जगे मैं यह एल्फा पॉन बिटा लिखता हूं जैसे मैं फर्स्ट वॉल करके देखा हूं क्यों सांसर सेट होगा तो पी अपॉन क्यों की कि जगे मैं क्या लिख दिया alpha upon beta लिख दिया प्लस Q upon P की कि जगे बीटा-पॉन alpha हो जाएगा beta upon alpha अब आपको अपनल वहागा ऐसा न आपको अपनल न डीकाइं भिट रख दो आप माइने से आपनल आपन ये रूट के अंदर आएगा और यह आपनल और यह जागा रहा देगाएगा अपनल ओननल तो यह मरत खांद दोस्तों एंदर एन अपन अभी दिखो यह उपर ऑँड़ गोर बच जाई यह उपर एक पाऊर हैसके नीचे आधी आजरा लेगा माइनस का आप इसके कोल्टो में जीरो रहा है कि इसके आगे क्या होगा ते सब्सक्राइब कर दिए इसके अगे क्या होगा की ऑपोन पी यह माईने सागे मैं अन्हों का प्लेस वादा फ़ल गया है इसकी वेलियू निकाली अपने इसकी वेलियू किते है माइनस का रूट के इंदर अनपॉर अब इसके अंदर यह एड़ करेंगे एन अपॉन है तब यह दोनों कट गए और फिर आएगा अज़िए अज़िए आ रही है इसका अंसर होगा आपका फॉर्थ ऑप्सन होगा फॉर्थ ऑप्सन होगा क्लियर है इसको इस तरह की सोल करना है नेक्स्ट कुस्न करें हाँ इसका सोलिस्टन बताया था आपको इसके में आपके कुछ नहीं है इसके फैक्टर होते है टू और थ्री जब बीच में प्लस आता है तो बड़ावला आंसर देना है जब बीच में प्लस आता है तो आपको आंसर देना है बड़ावला बड़ावला फैक्टर आंसर देना इसका अंसर होगा 3 clear है इसका अंसर क्या होगा 3 होगा next question करें गिवन डेट अलफा बीटा रूट अब दाइक्वेशन अलब टाइस हम एकने के मूल है तो इसका मान निकालो तो आपको दो इस नहीं करें एलफा प्लस बीटा क्या होगा minus b होगा alpha into beta क्या होगा c होगा यह दो होगे alpha plus beta minus b upon a q value one है और यह c आगया अब आपको इसका मान नहीं कालना है यह निचे लियाओ 1 upon alpha plus b ka whole square plus 1 upon beta plus b ka whole square देखो alpha plus b किवेलियो होगी है यह द्향ियोगा मैने से शर्ण और मुद्र होगी मैंने सुझत होगी और मीतर सक्राइज क्uste मनाइस इससंट को इसाय से प्लस और मैंने से से प्रसक्राइज गरेंगे इसकैने रिखेंगे alpha plus beta का whole square minus का two alpha beta upon alpha beta का whole square इसको यह से लिखेंगे इसको करेंगे a square plus b square plus two A b आएगा तो two alpha beta two alpha beta cancel हो जाएगा तो इसका हम इस तरीके से लिखेंगे अब alpha plus beta जगा अब रख दो minus b minus b ka whole square minus मैंट का 2C आपोन यह हो जाएगा C स्क्वेयर नियरे अभुए suburbs 2C आपोन सीक्वेव इसक्वेद स्क्वेड़ माइनस स्क्वे आपका आइगा इसका सेस्क लेयर है और니다 rot मैं इसमें झे एक सी लिए रखते हैं तो यहां पर इतना होगा यहां थे हो जाया होगा गई किता हो गया, इस में 3 एंदे गरके इस तो वापस सब भापस 9 हो गया, 9 का रूट किता होगा, 9 का रूट क्या होगा, एक बूतर को पिर फिर वोही बात है, फिर यह वापस इसका रूट लेंगे वापस किता घया घया फिर से मैट करेंगे नायन ओगया यह वापस इसका रूट लेंगे तो आपकहा जोगे तो जल्दी आङए गा और पर इसका अंसर होगा सेकेंड ऑप्शन होगा है तो भी उसका रूट निकलेगा नहीं क्लियर है 36 होगा हाँ तो वह आप करके देख लेना वह आप से इसका अंसर है नहीं होगा तो आपका थाड़ी आएगा ठीक है नेक्स कि संगरे इफ म ताइम्टम ऑफने पी इस उकल टो एन ताइम ताइम्टम यह बोलना का है एम ताम का एंट्वलन ड़क है एम टम का एंट्वल्न से करूल है यह वो लगा है m times of the atom is equal to n times of atom तो m plus n atom निकालना है इसको formula लगा दो इसके अंदर इसका formula होता है a plus m minus 1 into d इसका formula होता है a plus n minus 1 into d अंदर multiply कर दो am इसको कर दो के m square minus m into d यह हो जाएगा a n इसको multiply कर होगे n square minus n into d यह इदर आएगा यह इदर आके minus का हो गया यह इदर आके minus का होगा इसमें यह को मना जाएगा क्या हो जाएगा m minus n और यह इदर आके minus का होगा और इसमें और इसमें d को मना रहा है यह D common ले लिया, क्या हो जाएगा M square, यह minus का N square हो जाएगा, minus का M, और plus का N हो जाएगा, और यह दर कुछ नहीं बज़ेगा 0 हो जाएगा, इसमें formula लग रहा है, यह प्लस भी और A minus भी खाँ, तो हो जाएगा A, M minus N, और यह हो जाएगा D, इसमें formula लग जाएगा M plus N, और M minus N और इन दोनों में minus common ले लो, M minus N, और equal to 0, पूरी equation में से M minus N common आ रहा है, M minus N common ले लिया, क्या बच गया, A plus M plus N minus 1 into D, और equal to क्या हो जाएगा 0, यह तो नीचे चला जाएगा, यह तो 0 हो जाएगा, अब देखो A plus N minus 1 into D, यह formula होता है, इसमें N की जाएगा क्या लिखा हो है, M plus N, तो यह किसका formula है, A, M plus N, और वो equal to me किता रहा है, 0, तो इसका M plus N term क्या होगा, 0 होगा, इसका M plus N term क्या होगा, 0, क्योंकि यह formula है, N की जाएगा, M plus N दखा होगा, तो A, M plus N का formula है, clear है, clear है, आसन सा question है, आसन सा concept है, next question करे, कि a and b are a b c and fourth यह टम है ओफिद एपी सम अब दा रूट ओफ दे एक्वेशन कि सम अब दा रूट तो फोर्थ टम क्या है ए फोर्थ टम क्या होता है ए प्लस 3D ले लो आप ए प्लस 3D वो क्या है ए ए 7 तम यानि कि a प्लस 6D वो क्या है और कौन सा है 10 तम a प्लस 9D वो क्या है c है अब इसमें एक कौन सेप्ट लग रहा है इन दोनों को एड करने पर क्या आ रहा है a प्लस c के तारह यारा 2a प्लस 12D इसमें से 2 कोमन आ रहा है तो हो गया a प्लस 6D ठीक है तो यह क्या हो गया 2b हो गया यानि कि a प्लस c equal to क्या होगा 2b होगा अब निकाडो sum of the root sum of the root alpha plus beta क्या होगा minus b upon a तो कि इतना होगा minus minus plus हो जाएगा यह हो जाएगा minus 2b upon a 2b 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 क्यों रखण है a plus c क्या c plus a upon a ताफका answer आएगा क्लियर मं लेक्स क्या होगा क्लियर्ड एक्स्विशन करें कर सैके क्यों मुल्य मेखला है तो टेन स्क्कौर रही निकाल तो 10 square 1 का formula होता है स्क्ष्क्राइब माइनस 1 यह रहता है 10 square और स्क्राइब रिलेशन 1 plus 10 square equal to 6 square जी यह विलिए रख द्वाप यहां पे तो क्या होगा X plus 1 upon 4X का all square minus 1 तो इसका all square होगा A square plus 1 upon B square और plus 2AB दोने के multiply का double क्या होगा 2 into X plus 1 upon 4X और यह minus का 1 यह cancel होगया 1 by 2 आ गया तो X square plus 1 upon 16 X square plus 1 by 2 minus 1 यह minus 1 by 2 हो गया यह क्या होगया minus 1 by 2 हो गया हो गया X square plus 1 upon 16 X हो गया minus 1 by 2 इस minus 1 by 2 को हम इस तरीके से लिखेंगे X square plus 1 upon 16 यहां पर X square हैगा X square minus का हो जाएगा 2 into X into 1 upon 4X यह minus 1 by 2 हो गया यह किसकी वेली हो 10 square एक की वेली है अब यह किसका फॉर्मूला बने गया X minus 1 upon 4X X minus 1 upon 4X का whole square हो गया यह किसकी वेली होगी टैने की वेली होगी इन दोनों का एक स्केर होगा X minus 1 upon 4X और यहां पर आएगा प्लस और माइनस डोनों आएगा एप देगे वारा अपको करना से ख के की व seeking रिखेंड थे है तब आपको निकालना सह के फूस्टैने एक निकाल आपको सरे के ब्लस recognize प्लस टैने तो यह और यह कट गट क्या तो क्या आगया ऐसा और סीक प्लस सोने में मियाइद माइनस लोगे तो मांस लुक्त है तो मैंस लोगे तो मार निसा मैं प्लस एग्ण मैं इस बार यह और तर यह कट जाएगा तो क्या आएगा वण Luट एक्स प्लस उन अपवाण एक्स एक लगा तू यए वन बाई टू सधवाइगा तो दो ऐ्ञें गाएगा 1 लेने पर कुछ हो रहे हैं और मांदस लेने फिर दो अनफ रहे हैं 2x ओका और मना तोड़्ट वह क्लीयर है बाद समझ में आप एक बर प्रस लेंगे एक बर प्रस लेंगे तो असांच सा कुछन है असंच सा कॉनच्छेप्ट है नेक्स किसन करें कि तेने प्लस कोटे की वह लीवा तो कौन सचस्स हब दोगा तो तेने टेन तिटा पोट टिटा को लिदो वह वह नपन तेन तिटा को लिदो वहाँ एकुल टू क्या होगा टू होगा एक काम आप इसमें चेक करो तो ठीटा की वहली 45 होगी ठीटा की बहो किती होगे 45 होगे यह पिर या पिर लेलो यह एक काम गूलो टेन ठीटा को आप य मालो टेन ठीटा को य मालो तो घो होगया y plus 1 upon y equal to क्या होगा 2 year क्या होगा टू निज फोर टोट टू उप्लस मैंस एक स्क एक समर्सक होगो जी घो को सगी होगी ओगीन है तो कौन सो सबस्क्राइबन टूलिय आएगा इनแลly तूलिया अब यह वन की पबार्वार्वाइब यह भी नियाएगा तो कौन सा तो पार्ज वन आ ऑप HC milie इसका अंसर क्या होगा फॉर्थ ऑप्षन होगा ए-स नेक्ट रिशन एक्स की वेल्यू उसमें रख दो कौन चाहीज होगा यह एक्स की वेल्यू उठागे उसमें रख दो उपर हो ने मर गदे तो समद्ध दे रहा है इन दोनों में से आपको इन में से कौन से रोगा तो इसमें से का मान निकालन कर उपर रख रहा हूं गया in SpainSeam क्या मुंदख केस्जाओ बाउन साइन थिट और है इंट्वे साइन क्यूब थिटा वाइपकुमा क्योग क्यूब थिटाद है म escrita कि अवगे सामें थिटा इंट्व Turbo कॉश्ट थिटा इसमाइप वैक्स कमान निकाल कर वाल उपधा ओभ आ अब ऊपर सो कोमना रहा है ये को झृता को मनारा और सानु वट Mister स्वार वच जाएगा साएनिव्ह荸च को जाएगा स्वार्लियों स्वाइड ट्रहक्त outer ग्रीपारा एंटो कोश्ड़ा ठीक है इसका मानिए होगा और कोश्च से फिर कोश्ट इड़ गाओ तो य कमान किता गया साइनर थे जाए से लिए इसे फिर से तो यह भी गाओ यह सब्सक्राइब क्या गया कोशिट आ गया तो एक्सक्यूब क्या साइन क्यूब प्लस कोश्क्यूब का मानिक होता है नहीं होता साइन स्क्वार मानिक होता है नहीं होता तो यह आएगा साइन इसके लिए आपको 10A प्लस B का मान आना जे 1075 को हम लिखेंगे 45 प्लस 30 अब 10A प्लस B का फोरला अदा 1045 प्लस 1030 अपॉन 1-1045 और 1030 प्लस 10B उन्टीज तंडीए 1075 को मेने लिख तिया 1045 का मान किता होता है एक होता है और ओर 1030 का मान होता है इंट्यों ॉतर है एंट्वाइ एक भुटें डूर्ट innocent रोगुत हमारा उंड्रूर थीन अंडूर करें किसका मान निकालना है साइन इसके फोर्मिले आपको याद होने चीए तो हो गया इसको मैंने दो से उपने से मल्टिप्लाइए कर दिया दो साइन 20 डिग्री और साइन 40 डिवर साइन साथ का मान रख दो और साइन साइन सी को आप बाहर रहना साँ है तो से तो पन लिचे उना कर दिया और साइन साथ का अग्वार्ण रख दिया तो साइन इस साइन एक ओस साइनस अब तो सफॉर्मूला होता है कोर्षल माइनस माइनस कोसे प्लस तरोगें अंडुरूर्ण 3 दे च्यार स्कोंज लेमाइनस भी मैन किता आएगा स fertility है माइनस दीज माइनस कोस भी प्लस भी अब स्क्रावाइप हो आएगा और ये होगए साइनस सीन को क् recovery होता है को स्कॉ cellDOTA gen sn का शर्षर होता है सान स्कुंद अदर कुना कर को साठ का मान किता होता है एक बटे-दो होता है एक बटे-दो साइनस सी तीक है इसमें भी जोश्य उपनिशे उना करते हैं अब यह बटे-दो कोमन आ रहा है एक बटे-दो कोमन आ रहा है तो यहों गया under root साइग ए मैंनिस वी किता होगा 60 मालेशी हो गया साइनल सी ये साइन उनाज केंषा गाए, अब साइन साइन 100 को और साइन असे को किसी एक को चेंज करना पुरेगा इसको लोग दो एक सशिप्ते माईनस ये तो ही होगा अंरूरूर 20118 इसको लिख दो सान्स शोको लिख दो आप एकसो सी माहनिस सच और इसका माहनर रूट इस पीन बड़ेदो और माहन सानाशी अब एकुण बार सें एकक्पार है एक सॉसई माहनिससी का माहन होता सांशी श्यक्रीस धिय tangible का माहन होता और से अली है माइनसताव साइन है सिए शाइन असीड चैन जींद लाइए पील्ड बूचिन करें owers यहुंत सैंद दिफ्रेटा रगवborgड अर्फा कहना दिफेटा बर्फीर समपड रूट सैंद धिटा प्लस कोशिटा का मान किता होगा माइनस बी अपोन ए होगा और साइन दिटा इंटू कोशिटा का मान किता होगा सी अपोन ए होगा तो अब आपको इन में से कौन सा रिलेशन ट्य होगा इसका उपरवाले का ओल स्क्वार कर देता है उपरवाले का ओल स्क्वार क्या होगा इसका मान 1 होगा, प्लस 2, इसका मान 1 C अपन A होगा, एकल टो होगा, B square अपन A square. A square LCM ले या पूरी equation को A square से multiply कर देता है, तो होगा, A square plus 2AC equal to B square. ठीक है? तो इसमें C square एड़ कर दो, दोनों साइड. इसमें C square दोनों साइड एड़ कर दो. इसमें C square दोने साइड एड़ कर दो तो यह हो जाएगा A plus C का whole square equal to B square और plus C square यह C square दो आगे माइनस का हो गया तो यहां पर क्या आएगा यहां पर आएगा plus C आएगा इसका आपका second option आएगा यहां पर plus C आएगा इस plus C के recording यहां पर आंसर क्या होगा second option होगा इसका option क्या होगा second option आएगा कि लिए रहे नेक्स किसमें करें को सेक माइनस है नेक्स कमान यह है और शेक्स माइनस को सेच तो इसको एक काम करो को सेको लिगता वन अपन साइन सेक्स माइनस का सानेक्स कामन किता है यह है साइन एल चिए यह क्या होगा अपन क्या होगा यहां अपन को सेक्स न चिए वहाल रहा है one minus cos square X यह हो जायगा sine square X और cos x यह b कमान आ गया a और b कमान आ गये अब आपको इंट में relation कौन सा वला होगा तो मैं यह पहला वाला verify करता हूँ देख़ो a square plus b square कमान देख नहीं होगा और यह तीसरा और चोता ओप्शन तो नहीं आएगा तो मैं पहला होला वेरिफाई करता हूँ A square into B, A square into B निकालता हूँ A square into B का मान निकालता हूँ इसका square क्या होगा, cos की power char x और यह होगा sin x यह होगा sin square x into B, sin square x और यह हो जाएगा cos x यह कट गया, cos cube बचह गया, क्या बचना है ,cos cube x और उसका power कि तहीं है जुर्बवाइए है इसका मान क्या होगा है तुछ स्क्वाइर रेक्स होगा अचे एंटिगगए इनुटिवी स्क्रायन निक्राएं एंटिगें निकाले तो क्या होगा एक मान तो स्करर्च मैं बच गया निर्च के पार किती लगाएं के लगाएं तो इसका मानए इतना होगा साइनि स्क्वार सूरेक्स रग्स को स्कार एक स्कमान एक YO थे सोन फॉस्ट आपका अंचेर और डाओधा उसलयं चब्स फॉष्ण है क्लियर नेच्स्क्रेंच करें सो अन मौरा Eden कमान दे रहा तो इसा कमान पूलिंप कालें M और N का मान दे रखा तो इसका मान निकाला तो M स्कॉर प्लस N स्कॉर तो M स्कॉर प्लस N स्कॉर क्या होगा कोश स्कॉर ए अपोन कोश स्कॉर B प्लस कोश स्कॉर A अपोन साइन स्कॉर B और इसके साथ मल्टिप्लाई क्या होना हो रहा है कोश स्कॉर B हो रहा है तो इसमें से cos2 एक common ले लो फ़र से और फिर lcm लेलो sin2b और cos2b lcm ले लिया तो यह से होगा यह से multiply होगा तो यह हो जाएगा sin2b plus cos2b equal to क्या होगा cos2b इसका मान एक होगा इसका मान एक होगा और यह मतलब यह गुना में है न को सिस्क्वार बी को सिस्क्वार बी से को सिस्क्वार बी कट गया और इसका मान एक हो गया तो यह आ गया को सिस्क्वार एपन साइन स्क्वार बी को सिस्क्वार एपन साइन स्क्वार बी यह देखो यह ही तो इसका होल स्कॉर ही तो है यह क्या है इसका ही तो होल स्कॉर है होल स्कॉर है पहुं स्कॉर ही इसका मान निकाला था आपके पास के तरया एन स्कॉर है इसका होल स्कॉर करने पर क्या है रहागा एन स्कॉर है क्लियर है आसान सा है अंमिदीयन मॉड और इसमें relation बताना है है mean mode median mean mode median में होता है 3 median 2 mean plus mode होता है 3 median equal to 2 mean plus mode होता है Clear है इसमें relation होगा Clear next question करे one of the property of the mod is calculated it is not affected to 관련 सब्सक्राइब कोई अफेक्ट नहीं होता तो इसका उप्शन आगा सेक्ट चाहिए तो मीन क्या सब्सक्राइब करें अफेल है और पहले वप्शुर्वेशन में वन एड़ कर रहे हैं तीसलों इंद कर करें आगे हैं यह क्या हो जाएगा फिर तो यहां से किये एक एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस एक्स थ्री ऐसे करके और एक्स एन का मान के तारह एन इंटू केपिटल एक्स आ रहा यह रिलिशन अपने को आगे काम आएगा ठीक है अब जो किशन बोल रहा को काम बढ़ना है यह जाएगा एक्स वन प्लस वन फिर होगा इनका मीन निकाले को एक्सटू स्फ टू एक्सट्री गाए इसे करके इक्सट्रें फ्लाइए और इनका मीन निकालने की क्या करते हैं प्लस प्लस कर देते हैं त्या कर देठें के अब इनको तो लग कर लो X1 प्लस X2 प्लस X3 डोट-डोट डोट-डोट-डोट एक से इनको तो लग कर लो और इनको लग निकाल लो 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस दॉर्ट्छ सब्रिणों को रख कि निम्ने काल दो अप्न एन कि कहाँ इसका मान Ilura N X N is K Is K इन कईता है N X X और исп को मान होगा N Nb प्लस 1,2 , N бы को भून, यौथ सम्मों फ़ेस्ट एर नाचुल, पर्तम N प्लाकर संग्या होगा यह कफ जो मल वोटा है पर्ता में प्राकर्षक एन अको मन आके कट रहे तो क्या आगे ऐए एक्स प्लस-त अन प्रस वन अपोंट तो आ रहा था आपका ऊप्से न सहीं होगा एंपल्स-त क्लिर-ए-क्रिय nu-क्रें हुआ है मीन इनका है में कि दो इसका में निकालना है जिसमें निकालते हैं फिलेकर निकालते हैं इस फ्लेसे फिलेकर सी प्लेसाथ सी फिले यिद्म तेला भी ख्वाень मज़ा एक सब्सक्रार सावग favorites क्मानब शिएरो उस.' कि इसका माद्द्द निकलता है तिनों को जोड़के तीन का बाग दो इसका ओली स्कुर क्या होगा कि इसका मान किता होगा घ्री तो यह पूरा जीर हो गया जाने कि ऊपना किता होगा नाइन याम स्कुर हो गया तो इससे केंसे होगा है 3, 3m² इसका क्या होगा, mean होगा, 3m² क्या होगा, mean होगा, clear है, clear x plus 1 upon x का mean है, mean कैसे निकलता है, x plus 1 upon x upon 2 equal to, m है, x plus 1 upon x का 1 किता हो गया, 2m होगा, तो x3 plus 1 upon x3 का mean क्या होगा, x3 plus 1 upon x3 का mean ऐसे निकलेगा, यानि कि इसका मान निकलने लिए इसका whole cube कर दो, इसका whole cube क्या होगा, a3 plus b3 plus 3ab, फिर रहेगा a plus b, और इसका cube किता होगा, 8m3 होगा, ठीक है, ये दोनों कट गए, x plus 1 upon x की जगे क्या रख दो, आप 2m रख दो, तो इसका मान किता होगा, एक्स क्यूब प्लस 1 upon x3 का मान हो गया, 8m3 माइनस का 6m, ये ये रख दो, इसका ही तो मान चाहिए, इसका mean निकलने के लिए आपको क्या चाहिए, इसका मान कितना होगा, इसका मान रख दो, तो 8m3 माइनस 6m upon 2, common ले लो, इसमें से, m common ले लो, 2m common ले लो, तो क्या हो जाएगा, 4m2 माइनस 3 upon 2, उससे 2 खर दो गया, m into 4m2 माइनस 3, second option आपका answer हो लिए, clear है, clear, आसान सा है, next question करते है, back content 20 balls, इसमें x balls क्या है, red है, black है, sorry, x ball black है, x ball क्या है, black है, ठीक है, 10 more black ball are put in the box, 10 और काली गेंदे, इस box में ठेले में डाल दी जाती है, अब black ball किती हो जाएगी, x plus 10, है, total, total पहले किती थी, 20, यह क्या था, total था, अब total कितनी हो जाएगी, 30 हो जाएगी, अब total कितनी हो जाएगी, 30 हो जाएगी, what is the probability of drawing black ball is double, what of the before, probability पहले डबल थी, clear है, black ball की probability यहाँ पर किती थी, अब यहाँ पर ब्लैक बोल किती हो जाएगी, x upon 30 हो जाएगी, clear है, x upon 30, black ball की, number of black ball upon total ball, number of black ball upon total ball आएगा, ठीक है, अब यह क्या था, पहले double था, यह कि उसने बोला हो है, कि पहले प्रायक्ता है, उसकी दुगनिक प्रायक्ता है, काली के निकालनी हो जाती है, ठीक है, तो इसको solve करें, तो 0 से 0 कहने चल हो गया, 2 से 2 गट गया, यह 3 इदर आएगा, 3x, यह हो गया, x प्लस 10, इदर आएगा, 2x, x इकल टू 10, x इकल टू किता होगा, 5, x का माहनी पूजरेस में, x का माहनी किता होगा, 5 होगा, पास समझ भी, पहले की प्रायक्ता, जो अब जो प्रायक्ता निकलेगे, वो पहले प्रायक्ता की दुगनिए, ठीक है क्या, clear है, तो इसको आपको 2 से गुना करना है, फिर ब् ब्लेक बोल की प्रोडी निकाल नहीं है, तो ब्लेक बोल अपोन टोटल बोल आएगा, ब्लेक बोल अपोन टोटल बोल है, बाद में क्या होगा, ब्लेक बोल डाल दी, तो ब्लेक बोल दस बड़ जाएगी, तो टोटल बोल भी अपनी दस बड़ जाएगी, clear है, तो आपका पॉइंट पॉइंट फॉर का रूट अगा पॉइंट शक्सेट करें तो ने डाइस फॉइस एक डाइस को दो बार टैंट तो टो टोटल आउटकम कितने होते हैं 6 होता है तो what is the probability 5 will not come up either time 5 ना ने की पाँच कितने केस में आता है पाँच 11 केस में आता है कैसे एक तो होगा 5 1 एक होगा 5 2 एक होगा 5 3 एक होगा 5 4 एक होगा 5 5 एक होगा 5 6 एक होगा 1 5 एक होगा 2 5 एक होगा 35 एक होगा 45 एक होगा 6 5 यह गत जिन में पांच आता है 11 केस में 5 फांच में पंच अपाँचhington केस होगई चाहिए मेंस करें तो थाते इसिए बनार पकसिश और तो पत्चीश केस में पांच नहीं आएगा पत्चीस केस होगी इन पांच उसकी प्रोविल्टी कितनी होगी है 25 बटे 36 है क्लियर है एड़ाइस फ्रोट्वाइस प्रोविल्टी आप सम इस बिंग ओड सम ओड हो देखो जैसे एक और एक करेंगे तो इनका सम क्या रहा है टोटल वो ही अपने पार 36 होगे है एक राट का सम क्या ओड लेकिन ईक और दो क्हें होगा ओड राएगा फिर एक और थीन का क्या होगा Demo होगा फिर एक और चार इनेख़ ऑघ छार करें होगाम यानिकि अक्षा धन गार्टाष्टयfeito Aunque एकBeat कि एक बड़े दो आएगा एक बड़े दो मदब अठारा बड़े चत्तीस होगा इसका अधाब एक बड़े दो आएगा ठीक है कि नेक्स्ट कुछन है कि वाट इस फिप्टी थी संडे आने की प्रोविल्टी बतानी है तो ओडिनेरी येर के अंदर क्या होता है एक दीने त्री सिर्फ पाइस जता चुटा है एक देन एक्स्टा बचार वेड़ा ऊपाती दो आपके पास वीक होगे ही और प्लस एक दिन एक्सिता बचेगा एक दिन आपका एक्स्टा बच Proseंने है ओग तो यह एक दिन का भी संडे होना चीए वह एक दिन भी क्या होना चीए तो देखा फिटी टू संडे तो 100 परशेंट होगा चाहे वह लीपियर हो जाए नौन लीपियर हो ठीक है और यह में 365 डेज होते है तो इस तो बावन तो सप्ता होंगे और एक दिन एक्टा बचाएगा अब वो बोला कि तरेपन सप्ता होने की प्रविवार होने की प्रविवार पूज रहे तो तरेपन रविवार तो होंगे अब तरेपन वह रविवार कब होगा जब वह एक दिन जो आया वह भी क्या होना चीए रविवार होना चीए तो उस एक दिन के टॉटल आउट्वम क कितनी होगी एक बोटे साहर किसा शाहत मतलब सात आउट कम में से एक बार शार रहा तो इसके प्राइक है कितनी होगी और है इंदर in the graph of the equations क्विशन किया होगी परहने कोई इंटर्चेट करेंगी इसके लिए हम निकालते वन अपॉन एटू कितना होगा फाइब अपॉन थिरी होगा दियोन अपॉन बुट्ट अगा मानस का 15 अपॉन नइन मािनस का नइन होगा और सी वन अबाहन सी टू किता होगा एट अ 24 उपजाएगा 25 ऊभा यम्होंटी वी गोलनल तीन है चलंग ‫टीन नोगा घांट हो मुसका कोभी तो और दूसरी के उपड़ लाइक रहे कि ठीक है तो इसको प्सुन आगा फर्स्ट नेक्स्ट है है एच सी एफ दोनों का एच सी अब बताना है नेच्रल नमबर यहां पर दोना एक प्राकर संक्य है तो इसके उसनों का आप बिल्कुल एजी लिए में कर दो एक का प्राकर संक्य है तो एक कमान कितना होगा दो गुणा एक प्लस से तेरा तो कितना होगा पंदरा और बी कमान कितना होगा एक प्लस साथ ये कितना होगा इसका माने होगा एक तो थाड़ अप्सन है नेक्स्ट है a square minus b square का मान तेरा है तो एक का मान क्या होगा a और b natural number है तो इसके आप दो फेक्टर कर लो a plus b और a minus b equal to किता है 13 है अब 13 के दो फेक्टर होगे एक गुणा 13 और 13 गुणा 1 क्कुले कि खिंगे धर को तो दोनों पहले केस में क्या होगा a a plus b का मान लो एक और a minus b कमान की तरी रहे क्त यह हो सकता है या फिर ऐसा हो सकता है a plus b का मान 13 और a minus सब्सक्राइब तो पहले इसमें देखें गिय। यह हो दोंगे ले रहा हूं इसमें मैं ओने साथ गिताई लेना पड़ेगा यह लेना पड़ेगा लेकिन यह और रही रही है तो इसका मेलग यह तो ने सकता यह गा हो गावर व्याट यह ही केस स्कीफ पोशिवल है का मान कितना हो रहा है साहतों एक मान होचा रहा है कमान कितना है साथ आएक क्योंकि आ बाइनस भी वो एक क्या बनते हम दोनों कांतर एक तो इसके लिए हम करेंगे 15 की पावर 16 है इसको हम लिखेंगे 16-1 की पावर 16 15 को लिखेंगे 16-1 अब हम इसका क्या करेंगे बाइनोमल थोरम की अकोडिंग इसका एक्सपेंड करेंगे तो मतलब सभी तोटल 17 तम आएंगे उनमें सभी में 16 का फैक्टर होगा लेकिन जो लास्ट वाला टम होगा वह आएगा माइनस वन की पावर 16 आएगा माइनस वन की पावर 16 आएगा तो इसका मतलब इन सभी में तो अपने को क्या करना है यह इस फो में बनेगा 16 प्लस से यह बनेगा बनेगा यह पर यह बनेगा यह बनें इन सभी में इन चो सब्सक्राइब नहीं जाएगा और प्लस का वन बच जाएगा लास्ट में अब इसमें क्या क्या आड करें कि एक सिक्षटी अफिच्टीन इड़ करेंगे कि फिटीन एड़ करेंगे तो यह इसमें भी सैघ्षीन को माना जाएगा और यह शीच्टीन से कंप्लेटली Divide he Juliet fax नेक्स्ट किसन करें एक्स का मान यह दिरगा तो रूट एक्स प्लस वान अपों रूट एक्स का मान निकालो तो आप इसको इसको लिखो इसको लिखो साथ को लिखो च्यार प्लस तीन साथ को लिखो च्यार प्लस तीन और प्लस च्यार अंडरूट तीन च्यार को लिखो दो क टू अंडरूट 3 तो यह होगा a square plus b square plus 2 a b यह क्या होगा a plus b का whole square हो गया यह x के कुल हो गया और root x क्या होगा root x क्या होगा two plus अंडरूट 3 होगा one upon root x क्या होगा इसका स्कूल्टा कर दो one upon two plus अंडरूट 3 पर्मेकरन कर दो रिशनलाइज कर दो two minus रूट 3 तो यह होगा two minus अंडरूट 3 नीचे होगा a plus b minus b a square minus b square तो यह होगा 4 minus 3 एक होगा एक्स कम वन अपन एक्स कमान किता हो गया दो मैंस रूट 3 आपको क्या निकालना तो एक क्या होगा और आपसको क्या कर लो इसका मान एक्स होगा अवाभ इसका जो होल स्कुर्ण कर दो इसका होल स्कुर्ण सकते हैं कि एक कम करने पर इनफानिटी रहे गा तो एक 12 x इसका स्कारेक कुट गया एक स्कारेक्ष कट गया गया इसी को टेक्स माना आपने ठेक्स कमान किता होगा 11 और होगा आसए को सब्सक्राइब कि इस दगरेटेश्ट आमोंग दा इन में से बड़ा कौन होगा तो यह तो है 100 ला तेक बटेश है ये हैं 12 की रात एक बुटे तीन तो पॉब ये क्या हो जाएगा? सो की गाँते अगुटे उट्स है यह दो कुंदर हां एंप एक सो चम्वार ये घुदक हो जा breakout ॑र यह तीन ही पू्ट सटरद सब्सक्राइब हो च बनादोs मिच्वानाओब बागयोघ prior घुटक हो गया चो अब दना हो इना ही च्भाब और पंट भून से अगए ऑगा अवा ठीक है अ कि नेक्स्ट है अच्छाने सब्सारी चीरड होता है उप सब्सक्राइब प्रक्षेट से छोटा ही अच्छेंग कर ना देघ्ड दीज़ड़ीत है इंट जिब्यूता है इसको पसे मात्त इन गश्च कोड़ी लिग आ खिर अच होता है इसका उप्शन ते आएगा सेकंड आएगा नेक्स्ट है एक स्क्वाइर प्लस बीच्स प्लस एक और डी की क्योशन है कुण सा कतन ऐसे थे अगर एक परफेक्ट स्क्वार होगा तो रूट्स आर रेशनल होंगे जैसे मालों आपका फोर्वला यह होता है माइनस बी प सब्सक्राइब यह क्यों प्रपेक्ट स्क्राइब होगा तो यह क्या होगा रैस्नल होगा तो यह प्लस-्स का घ्रवलोग तो ध्युक्य नहीं एक अगर इसका मानेगिक्टियोगो तो रूट्स प्लस-mijnस जोगा के अंदर नेकतिव लिए लेख में नियोटे तो रूटस क्या होंगे रोस्त रियल रूटस लोट्स नो रियरोटस क्या होंगे इमेजनेर रहोगी तो यह भी आपका true is are a 20 square equal to forest hooga तो यह लिए अनिपन हो गाइट बाइग कि गया रोंग आपका इसका आपकी अंजो और नचेच कि संगते स्गडना एक दूसरे को इंट्ररचेकर दोनों नाइन इनक्ट करें एक लोने दूर ह razem अपोन एक टो नोट एक लूट एक्टू आ मृत एक लूट直接 आएंठिपो एक किसी अक्रिए नोट एक्वेट्यução अप्साना आ प्छेश्डे पडेशाग की करें नैक्स करें मिडिंड हैं और में दे रहा है मिडियन रखे हैं में दे रखे हैं में दे रहा है में दे रहा है मोड पूच रहा है नियुक्त पलाज यो निथे प conversion मेंखता सी है 2 into mean किता है 16 plus mode upon 3 यह जाएगा 45 और यह 32 plus mode किता आएगा 45 में से 32 किते बचेंगे 13 बचेंगे तो mode किता आएगा 45 में 32 तेरा तेरा अंसर आएगा जो क्लियर है यह रिलेशन आपको यूज़ करना है कि नेक्ष्ट करना है कि P, X, has a equal roots यह एक equal roots करकता है तो R कमान क्या होगा तो B SQUARE-4AC equal to 0 होगा B square minus 4AC तो B square यह होगा B square minus 4AC कमान कितना होगा 0 होगा तो B square B किता है क्यों है Q square माइनस 4 A का मान किता है P और C का मान किता है R equal to 0 होगा तो Q square equal to किता होगा 4 P R होगा R equal to क्या होगा Q square upon 4 P R equal to क्या होगा Q square upon 4 P तो first option आएगा तो इसका answer क्या है next question करें कि P Q R T R real number है और यह T R S सब दे रखा है तो आपको यह बताना है ठीक है तो देखो यह relation को आप जिंग से बढ़ना आर ऐस से छोटा है यानि कि एस बढ़ा है अब इस तरीकी से बना लो यह आर है और यह S से छोटा है स्वरी एस बढ़ा है R से यह तो आप S ले लो और यह बेस ले लो सबका ठीक है और यह आप आर ले लो यह बढ़ा है और ती क्यूं से छोटा है टी न टी बढ़ा है क्यों से यह यह वो क्यूं से बढ़ा है ठीक है और क्यूं पी शे बढ़ा है क्यों है वो पी से बढ़ा है पी छोटा है फिर से तो यह यहां पर पी आएगा कि और टी आर्ट से बढ़ा है है टी है जो आर्ट से बड़ा है तो यह थोड़ा सा बड़ा होगा तो कहले विच इस नंबर इस सबसे बड़ा नंबर कुंसा होगा सबसे बड़ा नंबर क्या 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 होगा सबसे ब चार बार है तो चार गुली यह चार इंटू च्यार की घाथ BM ब्रापर हो जायँ दस यह नीचियां यहाद च्यार को लिगेंगे दो न Fr बराबर बुकाइब्लण सब्सक्रान करें तो सब्सक्राइब क्रोंबर किया होगा दो एक नेक्स हमकिन्क है इसका संब्सकूय उपको सिंप्लिफाइ ना है इसमें इ से दोखी गात 2000 हूपर से को बना रहा है दोखी में माइनस दोखा इसवार मैम हैं ह। जोखार व्हेut एक बात है तो उपर तो बच गया सिरफ 2 यह बच गया 3 और नीचे बच गया माईनस 3 सितीन कटगी है माईनस 2 आंसर आ गया तो क्लीर है । आसान है आसन स क्यूसिन है clear next question करें इस कामान निकालना रहा है तो यहां से पहले एक्स कामान निकालना पड़ेगा तो WT4 इसको लिखेंगे की और इसको लेकिन इद एक फोर एकस इंटो फोर्रोली पावर इधो T21 multiply ने लो आगल एक तोट चुक़ यह ऊजाएगा 4-4 तो फोर एक्स इक्कल में च्यार रहा करेंगे तो तीन विटे च्यार ओगा यह से चाहर गए आठ तो यह च्यार एक्स ब्राबर होगे च्यार गुंअ अएट ठीक है अब आपको एक्स कामा निकाल ने तो इसको लिखेंगे फोर एक्स बेराबर फोर इंतू फोर इंटू तू इसको लिखेंगे फोर 5 Hall & a और का पावर आधा है ओनी बोलकर वर्ट वा तो फॉर अगुल कि क्या हो गया अगर की पावर फाइब टो हो गया पेस सेह मोत तो पावरेड हो थी है तो एक्स कमान किता हो गया पाँच बटे 2 एक्स कमान पाज भी लोग आप इसके अंदर रगाव दो दो गुणा पाँच बटे दो कि घाद पाँच बटे दो दो से दो गड़ गया पाँच की घाद किते होगी दो पण्ट फाच ओगई वि और प्लस अधी अलग लिग दो तो फाची आध दो कमान तो 25 होगा अधी का मतलब रूट होता है तो 25 रूट पहाँ चांसर आएगा थाड अप्सन आएगा थाड अप्सन इसकांसर होगा नेक्स किसन करें कि अधिए फॉलोविंग इस ओड नंबर इन में से ओड नंबर कौन सा है देखो एक का स्क्वाइर करते हैं तो उन्होंने यूनिट डिजिट की बात करना हमें एक एक का इसको एक कुणा एक होगा और एक में तीन जोडेंगे तो यह क्या होगा एक इवन नंबर होगा इसका यूनिट इजित चार होगा इक है यह उए तो गुडव करेंगे दो गुणा दो गुणा दो आट आट आएगा आट में दस जोड़ेंगे तो अठार आएगा इसका इका हुझ का इवाइगा आएगा तो टीन का कि अीव स्क्वाइर कर देग नोग नोगा नमें साथ तो रोट को डिसाइड करता है तो ओड़ कोंची हो यह वगई बाकिए तो इवन ओगई तीन ओगे ठीक है इन सब के एक आई के अंक निकालने आपको वह तोड़ से देखना है नेक्स्ट कुछन है वन काड़ी दों फ्रॉम वेल सब्सक्राइड डैक और फिफ्टी टू कार्स दैन विच अब दा फॉलोविंग इस तो कौन सा रू है प्रोल्टियों काड़ी डाइमंड एक पत्ता इट के पत्ते होते होते है तेरा तो इसकी प्रोल्टियों कि तेरा बटे बावार यानि की ए रण्य। अचर और किया कर दो बिल installations तो आट बटे बाव दोटे खौन का रोड़ी तो की अुषे होनों होगी तो आपका ओप्शन कौन सा आएगा इसमें सेगंड ओप्शन आएगा क्लियर है इस तरह किसे डिट्यस्टी के सोलुशन आपके कंप्लिट वह वह अच्छे से देखना क्लियर थेंक्यों